रादे दोस्तों मैं हूँ अनुकमा और अनुपोंस चैनल में आपका स्वागत है प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक सेर करें मैं आज नर्या नारियल लड्डू बनाने वाली हूँ उसके लिए ताजे पानी वाले नारियल ली हूँ और उसे छोट पीस में कट करके ली हूँ अगर आप पानी डाल करके इसे घ्राइंड करती है तो ब्रूपे समय तक स्टोर नहीं करके रख सकती है और इसका टेश्ट भी अच्छा नहीं लएगा इसलिए प्लीज आप थोड़ा-थोड़ा करके ही उसे बारी ग्राइंड कीजिए तो यह अ नोटे तली की कडाही ले लेनी है और एक कटोरी से नाप ले रही हूं कि कितना हमारा नारियल है तो ठीक उसके हाफ कटी टेमीज में चीनी एड़ करूंगी यह लीखी दोस्तों मैं नाप ले रही हूं एक कटोरी दो कटोरी और थोड़ा सा हुआ है यानि हम मैं इसमें एक कटोरी और थोड़ा सा चीनी आड़ करूंगी तो चली चीनी भी आड़ कर देती हूं इसमें मैं एक कटोरी ही चीनी आड़ कर रही हूं अगर आप ज्यादा मीठा पसंद करती है तो थोड़ा सा और दो चार्चमें आड़ कर सकती है तो चलीए अब इसे लगताल घूंते हुए हमें पकाना है अब इसे अच्छे से भून लेती हूं नारियल चीनी को भूनती हुए दस मिनट हो चुके हैं इसका केलर भी चेंज हो गया और थोड़ी से फुस्वी आने लगी अच्छी सीसमें से तब थोड़ा सा हाथों में पानी लगा कर और इस नारियल के पानी आपके अपके अपके और इसे चैड्यों के linaga फिर्टी के रूप में छुआ से शुक्सटवशा हमे मैं अच्छा हो चाहां यह मैं तो वैसे अर्ज से फPartप करना बना हुआ हूँ है लेकिन एक रेकल नारियल को बना हुए यह तो पाना हुलत से इस से बहुत और बैता हुआ रह रहा है को और इसे भी लगता चलाते हुए दो मिनाट तर भून लेती हूँ ताकि मावा इसमें अच्छे से मिल जाए इसे अच्छे से पहले बून तर भून लेती हूँ एक बात मैं हमेशा बोलती हूँ दोस्तों कि अगर आप घर का मावा यूज करें तो उसे भूनने कियाव सकता नहीं है उससे आपके मिठाई का टेश डबल हो जाता है लेकिन अगर आप मार्केट का मावा यूज करें तो उसे पहले अच्छे से कडाही में भून ले तभी उस से यूज करें तो चलिए यह हमारा लट्टू का डू बनकर तैयार हो गया है अब गयास का फ्लेम आफ कर देती हूं और इसे दूसरे बटन में निकाल ले रही हूं ताकि लट्डू बना सको इसके सारे मिशन को एक दूसरे बटन में ट्रांसफर कर ली हूं अब थोड़ा सा हाथों में पानी लगा करके और इसका हमें गरम में ही लट्डू बनाना है क्योंकि ठंड हो जाने पर इसके लट्डू नहीं बन पाएंगे तो यह दिकी काफी अच्छे सी इसके लट्डू बनने लगे हैं इसी तब से हमें सारे लट्डू को बना त्यार कर लेंकर झाल है तो छलिए सारी लड्डू को बना कर तयार कर लेती हूं इसी तब ड वेगते हैं सच मानिये दोस्तों बहुत ही टेश्टी लगती है और सारे मिठाईयों से काफी अच्छा इसका टेश्ट होता है आप चाहें तो भीना मावा के भी नारियल के लेड़ू बना सकती है बेंगॉली लोग तो लक्षमी पूचा में उन्हों के लिए खास आइटम होता है कि नारि लेड़ू बनाईये देखिए एक इतने सॉफ्ट भी बने है और खाने में भी काफी टेश्टी लगेंगे तो प्लीज आप इस रेसीपी से एक बाल नारियल लेड़ू जरूर बनाए और मुझे कॉमेंट करके बताएं कि आपका नारियल लेड़ू कैसा बना है लेड़ू लेड़ू